नमस्ते, मेरा नाम शुभम है और आप मुझे Brain of Bihar पे देख रहे हैं। जो 2000 के नोट की, की बंद होने की बात की जा रही है आज, वो बंदी नहीं है, वो केवल सर्कुलेशन से आउट किया गया है कि बैंक अगर पेमेंट करती है आपको तो 2000 का नोट इशू नहीं करे, लेकिन मार्केट में आप उसको चला सकते हैं। जिस तरह से नोटबंदी 500 और 1000 की हुई थी कि आप केवल और केवल बैंक में एक्सचेंज करने का ऑप्शन दिया गया था, वो थी नोटबंदी। यहाँ पे RBI का जो सर्कुलर है दो पेज का आज आया है, उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि ये क्लीन नोट के तहत, जैसे कि कोई भी नोट चार साल पाँच साल जब पुराना हो जाता है तो उसको हटा दिया जाता है और उसके बदले में नया नोट छपने लग, छप के आ जाता है। चूंकि 18 से ही RBI ने 2000 नोट का छापना बंद कर दिया था, तो आज 23 में पाँच साल उसका हो गया और जो भी नोट पुराना है वो जनरल ट्रांजैक्शन में यूज नहीं हो रहा है, ये ऐसा RBI का सर्कुलर का कहना है। तो उन्होंने ये फैसला लिया है कि अगले चार महीना तक आप अपने बैंक में जमा कर दीजिए 2000 का नोट है, या लेन देन में भी व्यवहार कीजिए, लेकिन फाइनली ये 30 सितंबर 2023 तक ये आप अपना काम कर लीजिए। और जहां कंफ्यूजन लोगों को है कि क्या मेरा खाता है तो कल हम एक लाख रुपया लेके जाते हैं बैंक में जमा करने तो होगा कि नहीं होगा, अभी के सर्कुलर के हिसाब से कोई लिमिटेशन नहीं है। बैंक में जमा करना है हमको पाँच लाख रुपया भी अगर 2000 का नोट है तो हम अपना जमा कर सकते हैं, उसका जस्टिफिकेशन है मेरे पास। 2000 की जगह अगर 500 का भी नोट है, अगर 5 लाख हम आज जमा करते हैं तो बैंक वाला रोकता नहीं है। उसी हिसाब से अगर 2000 का भी नोट आप लेके जा रहे हैं तो आपका इस सर्कुलर में कोई लिमिटेशन नहीं है कि आपको इतने जमा करना है आपके अकाउंट में। वो आप जस्टिफाई करिएगा ये कहाँ से लाए, जमा हो जाएगा। बीस हजार का जो सवाल है वो जिनका बैंक खाता नहीं है, इंडिविजुअल हैं और जो एक्सचेंज करना चाहते हैं इंडिविजुअली बैंक खाता में नहीं जमा करना चाहते हैं उनके पास है, तो एक दिन में एक आदमी बीस हजार रुपया ले जाके एक्सचेंज किसी भी बैंक में कर लेगा कि बीस हजार लीजिए दूसरा नोट हमको दे दीजिए, बस इतने सा बात है। इससे आम पब्लिक को उतना फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हमारे जो व्यूअर्स हैं वो सहारा के इन्वेस्टर ही हैं ज़्यादा, और सहारा में जो पैसा गया वो तो मिलने का अभी दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा है। जिस जो प्रक्रिया है अभी सरकारी सीआरसी का है या चाहे सेबी का है, चाहे जो भी कोर्ट का ऑर्डर हो रहा है, तो पैसा ही नहीं है तो बात ही खत्म हो जाता है कि 2000 का नोट उनके पास ज़्यादा होगा। अगर दस बीस हज़ार होगा तो वो आराम से डिपॉजिट करके एक्सचेंज करा ले, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ये नोटबंदी नहीं है, ये सर्कुलेशन रोकने के लिए RBI ने स्टेप लिया है। हो सकता है कि अब 1000 का नोट छापना हो इसलिए 2000 का बंद कर दिया गया। और कांग्रेस उस समय जब बोल रही थी कि 2000 का नोट से ब्लैक मनी बढ़ेगा तो बीजेपी ने बंद कर दिया। अब आप इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखिए तो आज फिर कांग्रेस के प्रवक्ता देख रहे हैं, बोल रहे हैं कि 2000 का नोट अब बंद किया, आम पब्लिक को परेशानी होगी। तो इन लोगों का कोई स्टैंड नहीं है, खाली हर एक निर्णय का विरोध करना है कि सरकार का विरोध। अगर कोई सही लॉजिक है तो आप बताइए, आप ही कल तक बोल रहे हैं कि 2000 का नोट मार्केट में है तो ब्लैक मनी है, तो RBI ने बंद कर दिया कि भाई इसका जनरल ट्रांजैक्शन में नहीं यूज हो रहा है, ब्लैक मनी लोग बढ़ा रहे हैं, जिसके पास जा रहा है वो दबा दे रहा है। तो अब हम उसको बंद करना चाहते हैं और अगले चार महीना तक लेन देन जारी रहेगा, सब कुछ होगा, लेकिन 30 सितंबर 2023 के बाद हो सकता है कि इसको क्लोज कर दिया जाए। ऐसा आदेश नहीं है कि 30 के बाद भी आपका नहीं हम करेंगे, हो सकता है डेट आगे बढ़ जाए। तो अभी इतना टेंशन लेने वाला ये कोई न्यूज नहीं है। आपके पास अगर है तो अपने बैंक खाता में आप जमा करा लीजिए, अगर बैंक खाता में नहीं आप जमा कराना चाहते तो बीस बीस हज़ार करके एक्सचेंज कर लीजिए। ये हो गई बात 2000 वाली नोट की। अब है सहारा का जो दिल्ली हाई कोर्ट में केस था एस एफ I O का, वो 11 को लिस्ट हुआ, फिर 16 को लिस्ट हुआ और अगला लिस्टिंग 23 को है। और इसमें देखिए हो क्या रहा है, केवल यही हो रहा है कि पिटिशनर के जो काउंसिल हैं, एडवोकेट हैं, वो एडजॉर्नमेंट के लिए रिक्वेस्ट दे रहे हैं कि आज नहीं सुनिए हजूर। अब सोचिए सहारा ही गई है कोर्ट में और ये अपने चाल में अपने फ-, इतना फंस गई है कि इसको समझ में नहीं आ रहा है कि कोर्ट में क्या बोलना है, और एडजॉर्नमेंट कर रही है कि आज नहीं सुनिए, दो दिन बाद सुनिए। तो अभी फिर 16 वाला का भी ऑर्डर अपलोड आज हु-, आज हुआ है, उसमें बोला गया है कि अब 23 मई को, और कोर्ट का है कि अब ज़्यादा लंबा नहीं खींच रही है, कोर्ट बोल रही है कि ठीक है 5 दिन बाद आइए, लेकिन अब सुनवाई होके रहेगा। आप चाहे इस ये केस उठाने का बात करें या इसमें ज़्यादा कुछ, जैसे सहारा में ज़्यादा कुछ नहीं बचा हुआ है, सहारा क्या करने के लिए कुछ नहीं, उसी तरह से इस केस में भी ज़्यादा कुछ होने जाना नहीं है। जो ये थे आपके रजिस्ट्रार थे, ये कंपनी रजिस्ट्रार महाराष्ट्र एम मुंबई के, उन्हीं के अगेंस्ट में ये केस फाइल सहारा ने किया है, सहारा हाउसिंग का और सहारा ये कमर्शियल का, दोनों केस है। और दोनों का सुनवाई में एस एफ I O का रिपोर्ट आना सबसे जरूरी है कि क्या सहारा की तरफ से कोई फ्रॉड है, डिटेक्ट किया गया है कि नहीं किया गया है, ये जानने के लिए लोग उत्सुक हैं। अगर नहीं है तो भी एस एफ I O बता दे, अगर है तो उसको भी अगर अरेस्टिंग करे, उसके खिलाफ कार्रवाई करे, यही जानना है, बाकी कुछ इस केस से नहीं होना है। ये इनके नौ कंपनियों का जांच का जो आदेश सुप्रीम कोर्ट में जाके लेना पड़ा था एस एफ I O को, उसी का रिपोर्ट इससे आना है। अब तीसरा केस हाई सुप्रीम कोर्ट का, जो कि समर वेकेशन शुरू हो गया, 19 तारीख तक ही लास्ट हियरिंग था, अब अगले 40 दिन तक कोई सुनवाई नहीं होगी जनरल हियरिंग में। अब 2 जुलाई को एक ही बार कोर्ट खुलेगा तो कुछ अगर होगा, अगर समर वेकेशन में भी जो लिस्ट आया है सुप्रीम कोर्ट के साइट पर, उसमें सहारा का मामला नहीं है, उसका जो तरीका है लिस्टिंग का हम देख रहे थे, समर वेकेशन का भी बेंच अलग-अलग लिस्टिंग हो, होगा और सुनवाई होगा, लेकिन उसमें ये बोला गया है कि जो एक्यूज जेल में बंद हैं उन्हीं का मामला शायद उठाया जा रहा है केवल और केवल।
समर वेकेशन के पीरियड में। सहारा-इंडिया के सहारा श्री तो बाहर है, अगर ये जेल में आज बंद होते तो इनका भी मामला आज सुनवाई होता। तो आप लोग ये मनाइए कि जल्दी से जेल में जाएं ताकि सुनवाई हो जाए समर वेकेशन में भी इनका मामला, वो भी क्रिमिनल केस में। जो अभी हम देख रहे थे कि बहुत लंबा चौड़ा हियरिंग का लिस्ट आ गया है, समर वेकेशन वाला भी एडवांस लिस्ट, लेकिन उसमें सहारा का मामला नहीं है। उसमें नोट में पहले ही लिखा हुआ है कि प्रायोरिटी दिया गया है और इसी सब केस को लिया जाएगा। अगर स्पेशली कुछ नहीं होता है लिस्टिंग कराने के लिए तो समर वेकेशन में भी सहारा का मामला सहारा से भी मुख्य विवाद वाला नहीं उठने जा रहा है। अब एक ही बार जुलाई में कुछ होना होगा तो होगा, अगर बीच में कुछ ऐसा रहेगा तो हम आप लोग को अपडेट कर देंगे। और एक लास्ट है कि अगला वीडियो हम तो बनाएंगे ही संडे को, उसको हम आप लोगों को, आप लोगों के बीच ला देंगे। ज्ञानदान मंच से बहुत लोग इल्ज़ाम बहुत सारा लगा रहे हैं कि हम सहारा का ही केवल विरोध करते हैं, उसी को टारगेट करके वीडियो बनाते हैं, और हम कौन होते हैं सहारा के विरोध में बोलने वाले। तो उनको हम बता देना चाहते हैं कि हम सहारा के पूर्व एजेंट, ऐसा नहीं है कि मेरा भी कोड अभी इनएक्टिव होगा, अभी आज चालू कराएंगे तो चालू हो जाएगा। 1599 बरौली ब्रांच सिवान के में मेरा कोड है, उसका आप वहां से केवाईसी निकलवा लीजिए। 1599 ब्रांच कोड में शुभम कुमार के नाम से केवाईसी आप लोग निकलवा लीजिए। और हमने अपने क्लाइंट का पैसा जमा करा दिया था, हालांकि जब सोसाइटी में आप कन्वर्ट करने लगे वहां पे हम संभल गए और सोसाइटी में लेके नहीं गए कोई किसी भी क्लाइंट का, कोई गलती से एक आध को चला गया होगा दूसरे के माध्यम से तो ही है ना, तो सारा मेरा कॉरपोरेट जो आपका कंपनी है, क्यूसअप है, सहारियन ये है आपका रियल एस्टेट है, इसी सब में है, कमर्शियल है, सोसाइटी में ज़्यादा नहीं है, एक दो गो हो सकता है। तो पहला चीज़ कि हम सहारा के पूर्व एजेंट हैं, जब तक पेमेंट नहीं होगा सहारा का एक एक चीज़ जो सही है साइट पर है, जो जो आम पब्लिक को आप लोग गुमराह करते आए हैं वो चीज़ हम मेरा बताना काम है, बताएंगे ताकि आगे लोग नहीं ठगे जाएं आप लोगों के फरेब में आके। क्योंकि जो भी लोग ज्ञान दान पे बोल रहे हैं वो लोग कौन है, वो आम एजेंट नहीं है। आम एजेंट तो कमेंट करना चाहता है, वो कमेंट आप लोग नहीं करने देते हैं। आम एजेंट को तो आप लोग समझते हैं कि जिधर हम लोग बोलेंगे उधर चलेगा, अपने दिमाग से तो उन लोगों को चलना नहीं है। अभी जो फंसा है उसमें तो सबसे ज्यादा झेल रहा है जो 90% आम एजेंट है, जो कि कभी कुछ पूछा ही नहीं ऊपर कि आप पैसा का क्या कीजिएगा, ये चार सोसाइटी क्यों बना रहे हैं, क्यों सब क्यों ले गए। आपने सर्टिफिकेट लाया, उनको कमीशन दे दिया कि आप अब अपना समझिए। उसके बाद भी लास्ट लास्ट में कमीशन भी आपने एफडी किया और एफडी करके उन लोगों को भी फंसा दिया है। लेकिन कोई बोल नहीं पा रहे हैं आपके अगेंस्ट में कि आप कल निष्कासित कर दीजिएगा, नोटिस भेज दीजिएगा, ये भेज दीजिए, तो हमको इस सबसे डर नहीं है।
क्योंकि हम जानते हैं कि अगर हम कोई चीज़ गलत बताएंगे तो मेरे खिलाफ में सहारा चाहे आप लोग क्या एक्शन ले सकते हैं। तो इसीलिए कभी भी हमने बिना प्रमाण के कोई चीज़ नहीं बताया है, ना ही कोई थंबनेल ना कोई वीडियो डिलीट हुआ है मेरे चैनल से कि हमने ये चीज़ गलत बोल दिया। अगर आपका भी जानकारी हमने फाइनेंशियल डाउनलोड करके दिया है तो पब्लिक डॉक्यूमेंट है और आपने पब्लिक का पैसा लिया है, इसलिए ये बताना जरूरी है। जो कंपनी आपका पब्लिक से पैसा नहीं, नहीं लिया उसके विषय में हम एक शब्द नहीं बोल सकते हैं। कौन राइट दिया हमको बोलने का, नहीं बोलेंगे। जैसे आपका सहारा न्यूज है, वो क्या लिया है पब्लिक का, कुछ नहीं, तो क्यों बोला जाएगा। हॉस्पिटल है, वो पब्लिक का नहीं लिया है कुछ, वो इलाज करता है, तो उसके बारे में हम एक शब्द भी कभी भी कुछ नहीं बोले हैं। क्यों बोलेंगे? जो पब्लिक का पैसा, वो भी as a ex agent Sahara, मेरा फर्ज है कि जो भी एजेंट फंसे हुए हैं हमको फोन करते हैं कि क्या किया जाए, क्या किया जाए, क्योंकि आपने इन्फॉर्मेशन देना उनको बंद कर दिया, तो हम डायरेक्ट <clears throat> phone पे नहीं बता के वीडियो के माध्यम से उन लोगों को बताते रहे हैं और ये बताते रहेंगे। इसका डिटेल वीडियो हम बनाएंगे संडे को, अभी नहीं, आपको बढ़िया जवाब देंगे। अभी के लिए इतना ही।